अधानी रायपूर में ही नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल याने की एनजीटी के दिशा निर्देशों की खोले आम धज्जे आउडाई जा रही है। चार दिन पहले आईनिश्टी फोर्ट सेवन और हरी भूमी की खबर के बाद शासन के निर्देश पर जिम्मेदारा धिकारियों ने मशीन और खाईवाद जट करने का दावा किया। साथ ही कहा कि अब सभी रेदगाड पूर्ण तह बंध है। लेकिन हमारे रेयल्टी चेक में प्रशासन के दावे की पोल खुद बखुद खुद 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 है। इन जी टी के आदेश कच्रे की टोकरी में डाल दिये गए है। इसके बाद प्रशासन कमले ने वाहन और मशीन सब्ति का दावा किया। साथ या पूरी तरह से रेदगाटों से खनन बंध होने की बात कही। हमारी टीम शनिवार को फिर महानदी की किनारे रेदगाटों तक पहुँची। तो मशीने रेद निकालते तो नहीं देखी लेकिन ट्रेक्टरों की कतारे रेद लेकर नदी से निकलते जरूर देखी। हमारी टीम सबसे पहले सुबह 8 बजे आरंग के राटा काट रेदगाट पहुची। जहां 4 दिन पहले हमने स्थिती देखी थी। आज भी नदी के दोनों छोर पर रेद निकालने और परिवहन का काम जारी था। ऐसा ही नजारा आरंग के कुमारी रेद खाट पर भी देखने को मिला। दूसरी ओर आरंग के फोल डीवे ग्रामिनों ने बैठक कर रेद खाट के संचालन पर रोक लगाने का अर्णर ने लिया है। तौबनपुर के पारा गाओ में रेद खाट पूरी तरह से बंद मिले। और जैसे भी कम है और कुछ हाईवा रखी गई है और ट्रेक्टरों से लगतार रेद का परिवहन किया जा रहा है। तो वर्स जब NGT प्रतिबंद लगाता है तो रेद के दाम कहीं न कहीं उचाल लेते हैं और इसका फायदा जो है रेद माफिया खनन माफिया उठाते हैं और कहीं न कहीं सासन को भी इससे बड़ी छती पहुंचती है। तुसरे बात करें परियावरान विभाग और नदियों के जो कटाव होते हैं उसके कारण जो है कहीं न कहीं एक बड़ी विपदा आने की भी संकट रहती है और यहर वर्स होता है सभी जिलों में कारवाई की बात कही गई थी लेकिन राजधानी राइपूर की बात करें तो किसी भी नियम काईदों का पालन करने के लिए तैयार नहीं है और इसके अलावा बात करें प्रसासन की जिन पर इन नियम कानून का पालन कराने की जिम्मेदारी होती है वे भी अपनी जिम्मेदारी से कहीं न कहीं जो है बचते हुए नजर आ रहा है अब देखने वाली बा कुछ